हाय दोस्तों, आप सभी को मेरी इस वीडियो पर स्वागत है। और आज आपको मैं कक्षा 6वीं के जो कि प्रवेश परीक्षा हिंदी विषय के आप देख सकते हो यहाँ लाया हूँ, ठीक है ना। एकलव्य विद्यालय के लिए बहुत अति महत्वपूर्ण है दोस्तों। और ये क्या है, अट्ठासी से सौ क्वेश्चन नंबर है, मतलब आप अनुमान लगा सकते हो कि हिंदी से बारह क्वेश्चन लगभग इसमें आते हैं, मतलब कम आते हैं। अंग्रेजी से बारह तेरह आएंगे और सबसे ज़्यादा सामान्य जानकारी से आते हैं क्वेश्चन। दोस्तों सामान्य जानकारी मतलब तर्क शक्ति से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो आप बने रहिए वीडियो। और एक खास जानकारी आपको मैं बता दूं कि मैं सत्ताईस जनवरी को, सत्ताईस जनवरी को क्या है, सौ प्रश्नों का पूरा टेस्ट ला रहा हूं। तो आप अपना लेवल चेक कर सकते हैं कि हमारे किस दिन कितने नंबर आए और हमें किस टॉपिक से ज़्यादा मेहनत करें ताकि हम अच्छे नब्बे प्लस नंबर लाना है दोस्तों, अच्छे से अच्छे नंबर लाना है तो ये वीडियो बेहतरीन आप देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरी तैयारी, पूरी तैयारी इसी वीडियो में आपको अंत तक जुड़े रहेंगे दोस्तों। ग्यारह फरवरी को आपका पेपर है, ग्यारह फरवरी को है, तो बेहतरीन आप बने रहिए। और इसी दिन शाम को हम आठ बजे आंसर की किस तरीके से आप पूरा मिला लेना, कहाँ कहाँ गलती हुई, कैसे पूरा ग्यारह फरवरी को हम बनाएंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं हिंदी विषय के। फिलहाल अभी आप टिक लगाइए कि इस तरीके से आपको तैयारी करना है कहाँ से, ठीक है ना। बहुत आसान आता है दोस्तों, मैं बता दूँ नवोदय से एकलव्य विद्यालय, नवोदय और एकलव्य बहुत अंतर है। इसका एकलव्य विद्यालय का बहुत आसान पेपर आता है, जो थोड़ा टफ रहता है। गणित इसका बहुत टफ रहता है, जो कि ठीक है ना, रीजनिंग रहते हैं डायग्राम वाले, तो बेहतरीन तरीके से आप बिल्कुल नाराज़ मत हो, निराश नहीं होना कि क्या है एकलव्य में हमारा नहीं होगा, कठिन पेपर आएगा, बहुत आसान आएगा, ठीक है। तो आप तैयारी करते रहिए। चलिए बढ़ते हैं अपन आगे की ओर। तो फर्स्ट प्रश्न क्या है, देखिए अट्ठासी नंबर का है, निम्न में से स्वर कौन सा है। तो आपको स्वर बताना, देखिए जिस टाइप से देखिए आप स्वर कौन सा है, तो स्वर और व्यंजन आप अच्छे से बेहतरीन हिंदी में करिए, आपका पेपर सही जाएगा। तो देखिए माँ क्या है, पा क्या है, ये तीनों व्यंजन है और केवल ये क्या है, ई स्वर है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। फिर देखिए नवासी नंबर क्या है, स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था। तो स्वामी विवेकानंद बचपन का नाम क्या था, आप बता सकते हो, नरेंद्र था, ठीक, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नब्बे वाला, सर्वनाम निम्न में से किसके स्थान पर प्रयुक्त होता है। तो देखिए हम पहले ही सिलेबस डाल चुके हैं, हमारे आप वीडियो देखिए गणित, तर्क शक्ति, सामान्य और अंग्रेजी सभी के। तो अब देखिए सर्वनाम कौन क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए सर्वनाम जो कि क्या है, संज्ञा के स्थान पर होता है। तो इसका क्या ऑप्शन आ जाएगा दोस्त, ए वाला आ जाएगा, ठीक है ना। सर्वनाम निम्न में से किसके स्थान पर प्रयुक्त होता है, तो क्या आ जाएगा इसका, संज्ञा आ जाएगा, ठीक है ना। संज्ञा दिया है आप देख सकते हो, ये वाला सही है। फिर इक्यानवे क्या है, सकारात्मक का विलोम क्या होता है। सकारात्मक का विलोम शब्द आप बेहतरीन अच्छे से देख लें, संज्ञा सर्वनाम देख लें, तो क्या होता है, सकारात्मक का नकारात्मक विलोम हो जाएगा, ठीक है ना।
फिर इसका क्या दिया है, बानवे क्या है, विद्यालय में कौन सी संधि है। तो देखिए विद्यालय में आपको संधि बताना है, विसर्ग संधि नहीं है, व्यंजन संधि नहीं है, इनमें से कोई जे भी नहीं है, तो केवल क्या है, स्वर संधि है। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर क्या है तिरानवे का देखिए, सही सर्वनाम को चुनकर वाक्य पूर्ण करो। देखो आपको सर्वनाम चुनना है, तो वही संज्ञा सर्वनाम या आपको बेहतरीन याद कर लेना, ठीक है ना जी, आ गया। फिर आपको खाली स्थान बुलाया था, तो देखिए आपको खाली स्थान बुलाया था, तो यहाँ क्या आएगा, तुम्हारी नहीं आएगा, किसने, इनकी, हमारी, तो यहाँ क्या है आ जाएगा, देखिए सही आपको किसने बुलाया था, तो ये आप जी आ जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चौरानबे क्या है, इनमें से विदेशी शब्द कौन सा है। तो विदेशी शब्द क्या होता है, जो बाहर से लाए हैं अंग्रेजी, जैसे अंग्रेजी अपन क्या करते हैं, पूत नर, पूत, चिड़िया, ये तो नहीं होंगे। स्टेशन, स्टेशन क्या है, विदेशी शब्द अंग्रेजी का होता है दोस्तों, स्टेशन जिन्हें अपन अभी भी याद कर रहे हैं, ठीक है ना, पढ़ते हैं बोलते हैं तो विदेशी शब्द भी होते हैं, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा विदेशी शब्द में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पचपन पंचानवे क्या है, लार टपकाना मुहावरे का अर्थ है। तो आपको मुहावरे भी देखना, लोकोक्ति एक दो बहुत आसान वाले देखना, ज़्यादा कठिन, ठीक है, नहीं बन रहा है तो एक दो छोड़ देना टॉपिक, क्योंकि कुछ अपन टाइम बर्बाद नहीं करना है, ठीक है ना आपको। तो क्या हो जाएगा, लार टपकाना, तो इसका ललचाना आ जाएगा, ललचाना होता है, लार टपकाना मतलब ललचाना, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा उसका। फिर छियानबे का क्या है, बहनें भाइयों को राखी किस अवसर पर बांधती हैं। तो देखिए दोस्तों राखी बांधते हैं तो सभी को पता है रक्षाबंधन का त्यौहार। देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आप बिल्कुल घबराइए नहीं, अच्छे से बिल्कुल तैयारी करें और ग्यारह फरवरी को पेपर बेहतरीन दें, ठीक है ना। फिलहाल अभी आपको सत्ताईस जनवरी को टेस्ट लगाना है और ऐसे भी हम तीन चार सौ प्रश्नों का टेस्ट बनाते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल को दोस्तों, चैनल में। तो चलिए ठीक है ना। संतानवे का क्या है, सम्राट अशोक ने युद्ध जीता था, वाक्य किस काल का है। तो देखिए काल भी आपको बेहतरीन याद कर लेना, वर्तमान, भूतकाल, भविष्यकाल। तो जीता था, था आ रहा है दोस्तों, तो आप सभी को पता होना चाहिए कौन सा ये होगा, ठीक है ना, कौन सा होगा आप बता सकते हो। देखिए सम्राट अशोक ने युद्ध जीता था, कौन सा वाक्य होगा, वर्तमान नहीं होगा, भविष्य नहीं होगा, था जब भी आए तो कौन सा होगा, भूतकाल होगा, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर पानी का पर्यायवाची शब्द है, तो अंठानबे का क्या है, पानी का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा। पानी को हम क्या कहते हैं, पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं, मतलब एक से अधिक नाम जिसके, ठीक है ना। तो सभी को पता है जल, यहाँ दिख ही रहा है जल होगा। ईदगाह पाठ के लेखक कौन है, तो ईदगाह पाठ निन्यानवे का क्या जाएगा, ईदगाह पाठ के लेखक कौन है, तो इसके मुंशी प्रेमचंद हैं, ठीक है, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जो बच्चों का है जो कि गलत कर दी है इस वाला, ठीक है ना, आप ये नहीं मानना, जो मैं बता रहा हूँ उसमें आप सही रहिए, ठीक है ना। ईदगाह पाठ के लेखक क्या है, मुंशी प्रेमचंद। फिर नेक्स्ट क्या है, सौ नंबर बगीचा का पर्यायवाची शब्द। देखिए दोस्तों पर्यायवाची से कितने शब्द बन, कितने प्रश्न बने हैं, दो। तो आप पर्यायवाची शब्द देख लेना है और क्या देखना है आपको, विलोम शब्द देखना है, संज्ञा सर्वनाम देखना है, सारे संज्ञा सर्वनाम अच्छे से आप पढ़ लीजिए, स्वर व्यंजन देखना है। तो बगीचा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं है पूछा है दोस्तों, यहाँ अच्छे से पढ़ना। तो उपवन, बाग, उद्यान से सब बगीचा होता है, गृह मतलब घर होता है, ठीक है ना। तो इसका सौ नंबर का क्या आ जाएगा, डी वाला आ जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बने रहिए आप हमारे साथ। सत्ताईस जनवरी को टेस्ट होगा तो बेहतरीन तरीके से आप सौ को देखिए, अपना लेवल चेक करना। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।